आज का किचन टिप्स बहुत ही यूजफुल है, जो आपके किचन और घर के काम को आसान करेगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो पहला टिप मेरा इस मिठाई के बॉक्स से शुरू होता है। मिठाई का बॉक्स तो अक्सर घर में पड़ा ही रहता है और इसे हम फेंक देते हैं। तो चलिए आज हम इसका ना बहुत ही बढ़िया यूज आपको बताऊंगी, जो आपके किचन के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो सबसे पहले हमें ना इसे बंद करना है, उसके लिए लेंगे सेलो टेप। अब सेलो टेप को कट करके इसको अलग कर लेते हैं। फ्रेंड, टेप से रिलेटेड एक और टिप आपको बताऊंगी। जब भी आप टेप का यूज़ करें ना, तो आप इसके किनारे को ना कुछ अलग तरीके से रखें, जिससे ना ये चिपके नहीं, क्योंकि देखिए ये ना चिपक जाता है तो नेक्स्ट टाइम जब यूज़ करना रहता है ना, तो हम इसके किनारे को ढूंढते ही रह जाते हैं और इसे गोल गोल घुमाते ही रहते हैं। तो आप क्या करें, जब भी इसका यूज़ करें उसके बाद इस तरीके से इसके किनारे को अंदर की साइड फोल्ड कर दें। इससे ये थोड़ा सा खुला रहेगा और आसानी से और जल्दी मिल जाएगा, तो इससे आपका थोड़ा सा टाइम भी बच जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से रहेगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, मिठाई की बॉक्स का ऑर्गेनाइज़र बना लेते हैं। तो सबसे पहले इसको हम बंद कर देते हैं ताकि ये खुले नहीं, तो उसके लिए टेप चिपकाएंगे। अब दो से तीन जगह पर टेप चिपका देंगे, बस इतना ही काफ़ी होगा। अब आप अगर चाहती हैं कि ये देखने में थोड़ा सा सुंदर दिखे तो उसके लिए आप इसके ऊपर से एक प्रिंट पेपर चिपका दें ताकि ये देखने में अच्छा लगे, मगर मैं इसको ऐसे ही यूज करने वाली हूँ। तो सबसे पहले ना हम इस पे मार्क लगाएंगे, उसके लिए हमें लेना है पेन, और पेन की सहायता से इसके एक किनारे पर इस तरीके से थोड़ी दूरी पर देखिए लाइन खींचना है। इस तरीके से लाइन को खींचकर फिर स्केल की सहायता से पूरा कर लेना है ऐसे। ये देखिए आप देख सकती हैं। बस अब इसे हमें कट करना है। तो जो ये पतला वाला पट्टी है ना, इसे हमें काट कर अलग कर लेना है। तो इस तरीके से इसे कट कर लेती हूँ और ये हमने इसको काट लिया। बस ऐसे ही हमें पूरा पट्टी काट कर निकाल देना है। तो यहाँ पर आप देख सकती हैं हमने इसको पूरा कट कर लिया है। अब ये हमारा बढ़िया सा ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार हो गया है। फ्रेंड, किचन में बहुत सारे बर्तन होते हैं और जिस प्लेट और थाली को आप बार-बार यूज करती हैं उसे आप ले लें और इस तरीके से इसमें लगा दें, यानी ये बर्तन रखने का स्टैंड बनके तैयार हो गया है। और इसे आपने अपने किचन प्लेटफॉर्म पर रख दीजिए, तो आपको इसे यूज़ करने में भी आसानी रहेगी और रखना भी आसान रहेगा। यानी ये फ्री का जुगाड़ बनके तैयार हो गया है। तो एक रुपया भी नहीं खर्च हुआ और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। I hope आपको ये आइडिया अच्छा लगा होगा।
नेक्स्ट टिप मेरा चूड़ी से लेकर है। इस तरीके की जो चूड़ियाँ होती हैं जिसमें चमकीला लगा रहता है यानी रेती, इस चूड़ी को हम अक्सर पार्टी वेयर में ही पहनते हैं और इसके बगैर पार्टी में अच्छा भी नहीं लगता है, है ना। हैवी साड़ी रहती है तो चूड़ी भी तो हैवी ही चाहिए, मगर गलती ये होती है फ्रेंड कि जो ये चूड़ी में रेती लगा रहता है ना, ये पूरा हमारे हाथ में स्किन पर लग जाता है, यानी फेस पर भी लग जाता है, जो देखने में अच्छा भी नहीं लगता। और अगर हम छोटे बच्चे को गोदी में लिए रहते हैं ना तो उनको भी लग जाता है। तो ये निकले नहीं, लगे नहीं, उसके लिए ना आप थोड़ा सा वैसलीन ले लें और इस तरीके से देखिए चूड़ी के ऊपर वाले हिस्से पर लगा दीजिए। वैसलीन लगाने से बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाता है और बिल्कुल भी नहीं निकलता है। आप ट्राई करके देखिएगा, आपको ना ये आइडिया बहुत ही यूजफुल लगेगा, क्योंकि वैसलीन लगाने से ना इसका जो साइन है वो भी बढ़ जाता है और जो इसमें लगा है ना चमकीला वो बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, इसमें अच्छे से फिक्स हो जाता है। तो इससे आपके फेस पर भी नहीं लगेगा, हाथ में भी नहीं लगेगा। और वैसलीन लगाने के बाद जब इस चूड़ी को आप पहनेंगी और उसके बाद अगर पानी में भी हाथ डालेंगी ना तो भी ये नहीं निकलता है, क्योंकि वैसलीन की वजह से इसके ऊपर पानी नहीं टिकता है, जिससे चूड़ी ख़राब भी नहीं होता है। चूड़ी को रखने के लिए इस तरीके से पेपर में रैप करके रखें। अगर ऐसे ही खुला ही रख देंगी ना तो चूड़ियाँ एक दूसरे में टच होती हैं, जिससे इनका शाइन भी ख़त्म हो जाता है और रगड़ की वजह से ख़राब हो जाती हैं। तो आप चूड़ी को हमेशा इस तरीके से पेपर में रैप करके रखें, यानी अलग-अलग सेट की चूड़ी को अलग-अलग करके रखें। ऐसे ये लंबे टाइम तक एकदम नए जैसे रहेंगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। तो आई होप ये आइडिया भी आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट टिप मेरा कंघी को लेकर है। फ्रेंड, कंघी का यूज़ तो हम अपने बालों को सुलझाने में करते ही हैं और कंघी में ना जो बाल में तेल रहते हैं वो तेल कंघी में लग जाता है, यानी उसकी वजह से कंघी बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है। इसे धोने के लिए हमें सर्फ यानी साबुन या फिर पानी की ज़रूरत तो पड़ती ही है। चलिए इसे बिना पानी बिना साबुन के क्लीन करेंगे और बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा फ्रेंड। और इसमें जो चिपचिपापन रहता है ना वो भी निकल जाता है। तो उसके लिए हमें लेना है टेलकम पाउडर। और इस कंघी की हालत आप देख लीजिए कि ये कितना काला हो गया है। बस थोड़ा सा टेलकम पाउडर इसके ऊपर डाल देंगे। उसके बाद एक पुराना टूथब्रश ले लें और इस तरीके से देखिए इस पर रब करें। ऐसे रब करके इसे क्लीन कर लें। जब आप ऐसे करेंगी ना तो पाउडर के साथ जो गंदगी है वो भी निकलेगा। बस इसे ना आपको दोनों साइड से करना है, यानी एक साइड से करने के बाद आप इसे पलट लें कंघी को और फिर दूसरे साइड से भी करें, क्योंकि हम एक साइड से करते हैं ना तो गंदगी नीचे की साइड चला जाता है, तो पलट कर दूसरे साइड से करेंगी तो अच्छे से निकल जाएगा। और जब आपको लगे कि पाउडर पूरा गंदा हो गया है तो फिर से थोड़ा सा पाउडर इसके ऊपर डाल दें और फिर से सेम प्रोसेस करें, यानी इस तरीके से इसे साफ़ करें।
फ्रेंड, वीडियो यूजफुल लगेगा ना तो दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मेरे चैनल पर आपको ऐसे ही Useful tips देखने को मिलते रहेंगे और आपके रोज़ का काम आसान और बेहतर भी होगा। तो देखिए, हमने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है और आप देख सकती हैं कि कंघी में कितना दाग था, मतलब बहुत गंदा हो गया था, मगर देखिए एकदम अच्छे से हमने इसको क्लीन कर लिया है। तो आप देख सकती हैं पहले ये कितना गंदा था। तो चलिए अभी तो कंघी साफ़ हो गया है और जो हमने इसमें पाउडर डाला था ना वो भी देखिए एकदम अच्छे से गंदा हो गया है। मतलब कंघी में जो गंदगी थी और जो ऑयल था सब पाउडर में आ गया है। तो कंघी को ऐसे साफ़ करके ज़रूर ट्राई करें। अभी सब जगह बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है, यानी शीतलहर चल रहा है और इसमें पैर बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं। पैर को गर्म रखने के लिए हम आग का इस्तेमाल करते हैं, आग से इसे सेकते हैं ताकि पैर हमारा गर्म हो जाए। तो अगर आपके घर में आग जलाने की व्यवस्था नहीं है या फिर आप शहर में रहते हो और ठंडी आपके यहाँ बहुत ज़्यादा है तो आप अपने पैर को आयरन से गर्म कर सकती हैं। करना क्या है फ्रेंड कि जो आयरन रहता है ना उसे हमें पहले हल्का सा गर्म कर लेना है, फिर बटन बंद कर देना है। उसके बाद एक बार टच कर लें इस तरीके से कि आयरन ज़्यादा तो गर्म नहीं है। फिर आप इस तरीके से पैर के तलवे में सेकाई करें, बहुत ही अच्छा काम करता है फ्रेंड। अगर आपके यहाँ आग की सुविधा नहीं है तो आप इस तरीके से अपने पैरों को गर्म कर सकती हैं। अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग है, उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो आप उनके पैर को भी ऐसे सेक सकती हैं। बस ध्यान रखें, आपको कंटिन्यू इसे चालू नहीं रखना है, बस थोड़ा सा बटन ऑन करें और जब प्रेस थोड़ा गर्म हो जाए तो आप बटन को ऑफ़ कर दें, उसके बाद सेकें। इस बात का आप विशेष ध्यान रखिएगा। फिर ऐसे सेकाई करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा। और गर्म करने के बाद आपको एक दो काम और करना है जिससे पैर में जल्दी से ठंडी नहीं लगे, यानी लंबे टाइम तक पैर गर्म रहे। तो जब अच्छे से सेकाई हो जाए पैर की तो आप क्या करें, ऐसे नहीं छोड़ें, नहीं तो ये फिर से ठंडा हो जाएंगे। आप क्या करें, थोड़ा सा ना सरसों का तेल ले लें, यानी मस्टर्ड ऑयल। ठंड के मौसम में सरसों का तेल बहुत ही अच्छा रहता है। बस इस तरीके से पैर के तलवे में सरसों के तेल की मालिश कर दें। एक दो मिनट के लिए आप मालिश करेंगी ना तो बहुत ही अच्छे से गर्माहट आ जाएगी और पैर बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा। ठंडी लगने का भी चांस बहुत कम रहता है। बस सरसों के तेल की मालिश करके आप ऐसे नहीं छोड़ें, फिर आप ना मोज़ा पहना दें, यानी सॉक्स। सॉक्स पहन कर रख लें बस। अब क्या है, अब तो आपका पैर पूरा दिन गर्म रहेगा, बिल्कुल भी ठंडा नहीं होगा। जब भी आपको ज़्यादा ठंडी लगे पैर में तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर करके देखिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा और अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी इसका पूरा लाभ मिले।